दोस्तों, आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में हम बजट की वजह से Stock Market में जो भी चेंजेस हुए हैं उनको हम सिंपल शब्दों में समझेंगे। सो लेट्स बिगिन. इस वीडियो को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, जिसमें फर्स्ट है इक्विटी में होने वाले चेंजेस और सेकंड है फ्यूचर एंड ऑप्शंस में होने वाले चेंजेस। तो चलिए सबसे पहले इक्विटी में होने वाले चेंजेस की बात करते हैं। इस पार्ट में हम stocks, equity mutual funds, debt और non equity mutual funds, R E I Ts, gold and silver E T F की बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले स्टॉक्स में होने वाले चेंजेस की बात करते हैं। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं एस टी सी जी और एल टी सी जी क्या होता है। एस टी सी जी की full form short term capital gain होती है और एल टी सी जी की full form long term capital gain होती है। अगर आप स्टॉक्स, म्यूचुअल फंड्स, ई टी एफ्स को बारह महीने से कम टाइम के लिए होल्ड करते हैं तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन लगता है, और अगर आप इनको बारह महीने से ज़्यादा टाइम के लिए होल्ड करते हैं तो long term capital gain tax लगता है। स्टॉक्स, इक्विटी म्यूचुअल फंड्स और आर ई आई टीज़ पर पहले short term capital gain tax पंद्रह परसेंट लगता था, लेकिन अब शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन को पंद्रह परसेंट से बढ़ाकर बीस परसेंट कर दिया गया है। और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पहले दस परसेंट लगता था, अब इसे बढ़ाकर साढ़े बारह परसेंट कर दिया गया है। डेट और नॉन इक्विटी म्यूचुअल फंड्स में एस टी सी जी और L T C G slab rate के अकॉर्डिंग ही लगेगा। गोल्ड और सिल्वर ई टी एफ पर पहले स्लैब रेट के अकॉर्डिंग एस टी सी जी और एल टी सी जी लगता था, लेकिन अब एस टी सी जी बीस परसेंट लगेगा और एल टी सी जी साढ़े बारह परसेंट लगेगा। आपको एक बात का और ध्यान रखना है, स्टॉक्स और इक्विटी म्यूचुअल फंड्स के लिए सालाना एल टी सी जी छूट की राशि एक लाख से बढ़ाकर एक लाख पच्चीस हज़ार कर दी गई है। चलिए अब हम फाइनली फ्यूचर एंड ऑप्शंस में होने वाले चेंजेस की बात करते हैं। दोस्तों, फ्यूचर एंड ऑप्शंस में जो S T T securities transaction tax लगता था वो पहले फ्यूचर्स में zero point zero one two five percent लगता था, अब इसे बढ़ाकर zero point zero two percent कर दिया है। और ऑप्शंस में S T T charges sell करते टाइम zero point zero six two five percent लगता था, अब इसे बढ़ाकर जीरो पॉइंट वन परसेंट कर दिया है। दोस्तों, यह मैंने फ्यूचर एंड ऑप्शंस का एस टी टी कैलकुलेट करने का एक एग्जाम्पल का स्क्रीनशॉट लगाया हुआ है। आप यहाँ से ओल्ड एस टी टी की जगह न्यू एस टी टी लगाकर एस टी टी चार्जेस कैलकुलेट करके हमें कमेंट में शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। ऐसे और लर्निंग वीडियोस के लिए आप Wealth pool चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।